हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में तो आज इस वीडियों में हम बात करने वाले गूगल ड्राइब क्या है और गूगल ड्राइब का आज की टाइम में क्या यूज है और आप लोग इसका यूज किस तरीके और किस काम के लिए कर सकते हैं तो चलि हमारे जो मुवाइल फोन होते हैं हमारे जो कंपूटर होते हैं उनके अंदर पहले से ही स्टोरेज डिवाइस लगे हुए आते हैं जिनको हम रोम या एससडी या फिर हार्डिस्क की नाम से जानते हैं जिनके अंदर हम अपने डेटा को जो हमारा वीडियो के रूप में होत सकते हैं इस्टोर यूजड यहां पर 60.47 MB और 15 GB यहां पर दे सकते हैं गूगल ड्राइब आपको 15 GB रैम भी देगा यहां पर अपने वीडियो को यह अपने फोटो को डाकुमेट्स को आप इसमें सेफ रख सकते हैं आप कैसे रखेंगे दोस्तों यह में आपको बता दूँ यहां पर दोस्तों आपको प्लस के आइकन दिखराऊगा उसके बाद दोस्तों यहां पर आपके सामने फोल्डर दिखराऊगा यहां पर अपने फोल्डर में जाके अपने वीडियो को फोटो को आप यहां पर रख सकते हैं और यहां पर अपलोड भी क आप यहाँ पर रख सकते हैं यहाँ पर अपने वीडियो फोटो डाकूमेट आपके मुवाइल में जितना ही इस्टोरे डाटा या वीडियो फोटो जो भी रहते हैं आप यहाँ पर Google Drive में सेफ रख सकते हैं आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको वीडियो हेर फुल लगी होगी तभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी वीडियो आपको आगे और भी देखने के मिल जाए मिलते हैं दोस्तो एक नहीं जानकारी वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को जाए हैं दोस्तो